नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश में जो है एक मई तक जो है सभी शिक्षण संस्थान जो है वो बंद रहेंगे। छात्र शिक्षकों के लिए जो है बड़ी न्यूज़ जो है सामने बनकर आई है। तो किन किन को छुट्टी होगी इसकी जानकारी भी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सीएम ने जो है ये घोषणा की है कि एक मई तक जो है शिक्षण संस्थान बंद रहेंगे। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए, आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो न्यूज़ है कि प्रदेश में एक तक एक मई तक बंद रहेंगे सभी शिक्षण संस्थान, मुख्यमंत्री सीएम जयराम ठाकुर ने ये घोषणा की है। तो राज्य में कोविड नाइन्टीन की स्थिति की समीक्षा के लिए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सोमवार को यह वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में निर्णय लिया कि कोविड के बढ़ते मामलों के दृष्टिगत प्रदेश के सभी शिक्षण संस्थान एक मई 2021 तक जो है बंद रहेंगे। इस दौरान स्कूल, कॉलेज और विश्वविद्यालयों के अध्यापकों को भी अवकाश रहेगा। बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि फील्ड के क्रियाशील स्टाफ के स्थानांतरणों पर पूर्ण प्रतिबंध रहेगा। जयराम ठाकुर ने कहा कि उन्होंने हाल ही में तीन जिलों का दौरा कर कोविड नाइन्टीन की स्थिति का जायजा लिया है। उन्होंने कहा कि 22 अप्रैल को मंत्रिमंडल की बैठक आयोजित कर कुछ और महत्वपूर्ण निर्णय जो है लिए जाएंगे ताकि प्रदेश में वायरस के संक्रमण को फैलने से रोका जा सके। तो 22 को फिर से कैबिनेट जो है बैठक जो है होने वाली है, जिसमें कई महत्वपूर्ण निर्णय जो है लिए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों के निर्देश दिए कि कोविड के बढ़ते मामलों को ध्यान में रखते हुए राज्य के विभिन्न अस्पतालों में बिस्तर की क्षमता को बढ़ाने पर विशेष तौर पर ध्यान दिया जाए। उन्होंने ऑक्सीजन और मेडिकल स्टाफ की पर्याप्त उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए बनाने के लिए जो है प्रभावी कदम उठाने के लिए कहा। तो दोस्तों, इस प्रकार आप देख सकते हैं एक मई तक सभी शिक्षण संस्थान जो है बंद रहेंगे। अध्यापकों को भी जो है एक मई तक जो है अवकाश रहेगा, ऐसी घोषणा जो है सीएम जयराम ठाकुर ने की है। 22 की बैठक में जो है वो और कई महत्वपूर्ण फैसले जो है लिए जाएंगे। तो दोस्तों, ये थी अभी की आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।